बच्चों इसमें क्या बोल रहा है, in each of the exercise, in each of the exercise 7 to 12 find the equation of the parabola that satisfy the given condition. Seventh में देखो, सेवन्थ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि पैराबोला का इक्वेशन लिखो जो गिवन कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। क्या क्या कंडीशन है भाई, पहले क्या बोल रहा है ये, फोकस का कोऑर्डिनेट, फोकस का कोऑर्डिनेट क्या लिया सिक्स कॉमा जीरो, और उसके बाद डायरेक्ट्रिक्स क्या लिया, डायरेक्ट्रिक्स लिया x is equals to minus six, ठीक है। अब देखो फोकस देखकर और डायरेक्ट्रिक्स देख के हम पैराबोला बता सकते हैं कि कौन सा पैराबोला होगा। चलो मैं ना चारों बता बनाता हूँ। देखो या तो पैराबोला ऐसा हो सकता है, या तो पैराबोला ऐसा हो सकता है। अगर ऐसा हुआ तो फिर इसका इक्वेशन हो जाएगा y square is equals to four a x. ऐसा इक्वेशन हुआ, ऐसा पैराबोला हुआ तो माइनस फोर ए एक्स। पैराबोला ऐसा भी हो सकता है, इसका इक्वेशन क्या होगा, x square is equals to four a y. या पैराबोला ऐसा भी हो सकता है, x square is equals to minus four a y. सबका जो वर्टेक्स होगा कहाँ होगा, ओरिजिन पर होगा, ठीक है ना। अब ये बताओ, अब ये बताओ कि पहले मैं बोला फोकस सिक्स कॉमा जीरो, अगर पैराबोला यहाँ हुआ तो फोकस क्या होगा, फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, पॉजिटिव होगा, वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो होगा। इसमें क्या होगा, अल्फा कॉमा जीरो टाइप का होगा फोकस। इसमें क्या होगा, minus alpha comma zero type का होगा, बट अल्फा इज पॉजिटिव, तो फिर minus alpha comma zero type का होगा। इसमें क्या होगा, जीरो कॉमा अल्फा टाइप होगा, अल्फा इज पॉजिटिव। इसमें क्या होगा, zero comma minus alpha type का होगा, अल्फा इज पॉजिटिव, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो फोकस ही देख के हम पहचान जाएंगे पैराबोला है क्या। पैराबोला इस फॉर्म का है, इस फॉर्म का पैराबोला क्या होता है, y square is equals to four x. तो डायरेक्ट्रिक्स हो गया, क्या हो जाएगा directrix, x is equals to minus six होना भी चाहिए, because focus क्या है, फोकस जो है हमारा, फोकस यहाँ पे सिक्स कॉमा जीरो है, इसका मतलब कि जो फोकस है हमारा वो है तुम्हें फोकस यहाँ पे, चलो मैं लिखता हूँ यहाँ पे, देखो अब देखो समझ में आ गया। सॉल्यूशन करते हैं सेवन्थ का। फोकस का कोऑर्डिनेट क्या दे रखा है, six comma zero, and directrix क्या है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। तो पैराबोला क्या होगा, ये पॉइंट क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स कॉमा जीरो, ठीक है। ये ओरिजिन, ये एक्स एक्सिस, ठीक है, बस हो गया। क्या बोल रहा है, y square is equals to four a x होगा पैराबोला के इक्वेशन। तो y square is equals to four, a का काम क्या करेगा, six into six into x, तो y square is equals to twenty four x. यही हमारा आंसर हो गया। वाई स्क्वायर इज इक्वल बोल रहे हैं ना पैराबोला के इक्वेशन लिखो, तो ये हो गया हमारा आंसर, लिख दिया हमने इक्वेशन पैराबोला का। ये तो हो गया हमारा बच्चों फर्स्ट पार्ट। सेकंड, अच्छा सेवन्थ हो गया, एट्थ में आ जाओ, एक दो मैं करके एक ही टाइप का है। सॉल्यूशन सेवन क्या बोल रहा है, फोकस क्या बोल रहा है, फोकस बोल रहा है zero comma minus three and directrix क्या बोल रहा है, डायरेक्ट्रिक्स बोला है y is equals to three, ये डायरेक्ट्रिक्स बोल रहा है, ये फोकस बोल रहा है। तो अब देख लो कौन सा होगा, खुद ही देखो। फोकस का कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा माइनस थ्री, इसका मतलब ये पैराबोला है, ये वाला, बिकॉज इसमें क्या है, फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है हमारा जीरो, इसका मतलब फोकस वाई एक्सिस पे लाई करेगा। अब फोकस वाई एक्सिस पे एक तो इस केस में लाई कर सकता है, एक इस केस में लाई कर सकता है, बट हमारा फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट निगेटिव है, फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट <coughs> सॉरी फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो है, तो फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट जीरो तो या तो ये होगा या तो ये होगा, ये तो हमें पता चल गया। अब क्या है कि फोकस का वाई कोऑर्डिनेट निगेटिव है, तो इस केस में फोकस का वाई कोऑर्डिनेट निगेटिव है, इसमें तो पॉजिटिव है ना, तो ये पैराबोला होगा, मतलब x square is equal to minus four a y type होगा। बस हो गया, अब क्या दिक्कत है। चलो पैराबोला बना देता हूँ। पैराबोला कैसा दिखेगा हमें, ऐसा दिखेगा।
ठीक है, यहाँ पे हो गया focus zero comma minus three, तो डायरेक्ट्रिक्स का क्या हो जाएगा जीरो कॉमा थ्री, तो इसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी y is equals to three. Parabola क्या होगा, वाई एक्सिस के अलॉन्ग है तो एक्स में स्क्वायर होगा, और निगेटिव वाई एक्सिस के अलॉन्ग है, निगेटिव वाई एक्सिस के अलॉन्ग है तो x square is equals to minus four a y, तो x square is equals to minus four. A का काम क्या कर रहा है, अब एक बात को ध्यान में रखना, ए का काम यहाँ पे माइनस थ्री नहीं कर रहा है, ए का काम थ्री कर रहा है। बार बार मैं बोल रहा हूँ कि ए जो है ना हमेशा पॉजिटिव होता है, ए को निगेटिव नहीं लेंगे। ए का काम माइनस थ्री नहीं कर रहा है, ए का काम थ्री कर रहा है, तो यहाँ पे थ्री डालेंगे। तो इक्वेशन क्या होगा, x square is equals to minus twelve y. अब तुम ऐसे देखो, x square is equals to minus four a y में अगर तुमने ए का वैल्यू माइनस थ्री डाल दिया तब तो ये बन जाएगा minus four into minus three y, तब तो ये ट्वेल्व वाई बन जाएगा, तब तो ये x square is equals to twelve y ऐसा बन जाएगा, तब तो फिर पैराबोला ऐसे बन जाएगा ना, पैराबोला तो ऊपर आ जाएगा ना, ऐसे आ जाएगा पैराबोला। तो हम लोग क्या करेंगे, ध्यान में रखेंगे जब भी ए लेंगे ना तो ए हमेशा पॉजिटिव ही लेंगे, ए कभी निगेटिव नहीं लेंगे। तो हमारा इक्वेशन फाइनली क्या बन गया पैराबोला का, x square is equals to minus twelve y. यही हमारा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन भी सॉल्व, बस इतना ही था। यही कर लेना, नाइन भी कर लेना, टेन भी कर लेना, ऐसे ही क्वेश्चन है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सॉल्यूशन इलेवन क्या बोल रहा है, वर्टेक्स क्या है इसका, वर्टेक्स जो है हमारा जीरो कॉमा जीरो पैराबोला का, पैराबोला का जो भी स्टैंडर्ड पैराबोला है उनका वर्टेक्स जीरो कॉमा जीरो होगा ही। एंड पासिंग थ्रू, किससे पास करा है, टू कॉमा थ्री से, and axis is along x axis, axis जो है वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है, ठीक है, पासिंग थ्रू टू कॉमा थ्री। अब देखो क्या है, अगर पैराबोला ऐसा हुआ ना यार, देखो ऐसा पैराबोला हुआ तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों पॉजिटिव होगा। अगर पैराबोला ऐसा हुआ तो क्या हो जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होगा और y coordinate positive negative, sorry x coordinate negative होगा। इस केस में निगेटिव एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है ना, तो एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा निगेटिव होगा, बट वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। इस केस में एक्स कोऑर्डिनेट, इस केस में ये जो हमारा पैराबोला है y square is equals to four a x की केस में, इसमें एक्स कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव होगा, वाई कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव होगा। और ये हमारा पैराबोला क्या है, y square is equals to minus four a x में, इसमें एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा निगेटिव होगा और वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा? अच्छा, यहाँ वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव भी हो सकता है एंड वाई कोऑर्डिनेट निगेटिव भी हो सकता है, वाई निगेटिव भी हो सकता है। एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा? निगेटिव होगा, और यहाँ भी वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होगा और वाई कोऑर्डिनेट निगेटिव होगा। इसमें एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा निगेटिव होगा इस पैराबोला में, और इस पैराबोला में एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा पॉजिटिव होगा। अब अगर पैराबोला ऐसा बना, ये पैराबोला ऐसा अगर बना, तो ये पैराबोला क्या है? X square is equals to four a y. इसमें एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव भी हो सकता है, एक्स कोऑर्डिनेट निगेटिव भी हो सकता है, but y coordinate is always positive, देख लो। और अगर पैराबोला ऐसा बना, ये हमारा पैराबोला क्या है? X square is equals to minus four a y. तो इसमें क्या है? एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव निगेटिव दोनों होगा, एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव भी होगा, एक्स कोऑर्डिनेट निगेटिव भी होगा, बट वाई कोऑर्डिनेट जो है हमेशा निगेटिव होगा, ठीक है। बट यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे बोला है two comma three, x coordinate भी पॉजिटिव, तो हम बोल नहीं सकते क्या होगा, ठीक है ना। तो ये बताओ हमें पता कैसे चलेगा? यहाँ पे तो एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव और वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव दे रखा है, तो देखो x coordinate positive y coordinate positive, यहाँ भी एक्स कोऑर्डिनेट, ये एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव और देखो वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव यहाँ भी है, ठीक है। देखो ये एक ये केस हो सकता है, और यहाँ भी देखो एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव और वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव, यहाँ ये भी केस हो सकता है। बट क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे और पढ़ो, and axis is along y x axis, axis along x axis, जो हमारा पैराबोला का एक्सिस है वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है, तो ऑब्वियस सी बात है ये नहीं होगा, इसमें एक्सिस तो वाई एक्सिस के अलॉन्ग है, तो फिर ये हो जाएगा पैराबोला, सिंपल सी बात है। देख लो ना, एक्स पॉजिटिव वाई पॉजिटिव यहाँ भी है, एक्स पॉजिटिव वाई पॉजिटिव यहाँ भी है, तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। ये नहीं होगा because यहाँ पे एक्स निगेटिव है, ये भी नहीं होगा because यहाँ पे वाई निगेटिव है, तो इस दो में हो सकता है। बट यहाँ पे बोल रहा है कि एक्सिस जो है वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है, तो फिर ये पैराबोला है, y square is equals to four a x. तो हमें पैराबोला का पता चल गया कि कौन सा पैराबोला है। पैराबोला है y square is equal to four a x. Pass कर रहा है, अब हमें क्या चाहिए, सिर्फ ए का वैल्यू चाहिए। ए का वैल्यू अगर हमें मिल गया तो पैराबोला मिल गया, तो उसके लिए बस हो गया, ठीक है। तो बस अब ए निकाल लेना है। ए कैसे मिलेगा हमें, y square is equals to, तो यहाँ पे क्या हो गया, y square is equals to four. हमें ए चाहिए, ए मिल जाएगा तो क्या मिल जाएगा हमें, आ, क्या बोलते इक्वेशन मिल गया। ये पैराबोला किससे पास कर रहा है, टू कॉमा थ्री पॉइंट से पास कर रहा है। तो क्या करेंगे, y की जगह डाला हमने three square is equals to four a और x की जगह डालेंगे टू, तो यहाँ से हमें a का वैल्यू क्या मिल गया, नाइन बाई एट। दोबारा इस इक्वेशन में डाल दो तो y square is equals to four a, a हो गया नाइन बाई एट एक्स, तो क्या हो गया नाइन बाई टू एक्स, तो y square is equals to nine by two x. ये हो गया इक्वेशन ऑफ द पैराबोला, ये पैराबोला का इक्वेशन आ गया। ठीक है, यहाँ तो कोई डाउट नहीं है। और ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। क्या बोला है, वर्टेक्स अगेन ओरिजिन पर, वर्टेक्स तो हमेशा ओरिजिन पर होगा स्टैंडर्ड पैराबोला के लिए। Passing through five comma two and symmetric with respect to y axis, y axis के रेस्पेक्ट में सिमेट्रिक है। ठीक है, तो ये पैराबोला और ये पैराबोला तो एक्स एक्सिस के रेस्पेक्ट में सिमेट्रिक है, ये वाई एक्सिस के रेस्पेक्ट में सिमेट्रिक और एक ये वाई एक्सिस के रेस्पेक्ट में सिमेट्रिक है। इस केस में क्या है कि फिर अगेन दोनों पॉजिटिव एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट देख लो, दोनों पॉजिटिव है। यहाँ पे क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट निगेटिव भी हो सकता है, फाइव कॉमा टू से पास कर रहा है। ठीक है, तो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों पॉजिटिव है, तो यहाँ पे देख लो x coordinate positive, y coordinate positive, but यहाँ तो वाई कोऑर्डिनेट हमेशा निगेटिव होगा, इसका मतलब फिर ये केस है, ये केस क्या हो गया, x square is equal to four a y, तो बस हो गया। वर्टेक्स क्या है इसका, जीरो कॉमा जीरो, किससे पास कर रहा है, पी पॉइंट से, इसको हमने मान लिया फाइव कॉमा टू। कौन सा केस है, ये वाला केस, x square is equals to four a y, ये हो गया x square is equals to four a y. या पास किससे कर रहा है, फाइव कॉमा टू से, तो यहाँ पे डाल दो five square is equals to four a और वाई की जगह टू डाल दो, तो यहाँ से ए का वैल्यू क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव बाई एट। दोबारा डाल दो x square is equals to four, a की जगह डाल दो ट्वेंटी फाइव बाई एट और वाई, ये क्या हो जाएगा twenty five by two y. तो क्या मिल गया हमें, two x square is equals to twenty five y, तो two x square minus twenty five y is equals to zero. ये पैराबोला का इक्वेशन आ गया। ठीक है, आई होप क्लियर हो गया होगा पैराबोला। और इसमें मिसलेनियस एक्सरसाइज है, इसके भी मैं क्वेश्चंस कराऊंगा। कहाँ गया मिसलेनियस, ठीक है, ये भी मैं क्वेश्चन कराऊंगा इसके भी एक्सरसाइज के। अब नेक्स्ट video जो होगा हमारा एलिप्स पर होगा। ठीक है, फिर ओके।